दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पीएनबी यानी कि पंजाब नेशनल बैंक और Yes Bank के साथ में कुछ ऐसी कंपनीज के शेयर्स के बारे में बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split और Dividend अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है राजनीश रिटेल लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें साढ़े पाँच परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और सिक्सटी थ्री रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो राजनीश रिटेल ने जो है यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 0.15 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 15 पैसे यानी कि 15 पैसे का Dividend दिया जाएगा। Dividend वैल्यू इतना ज़्यादा कुछ खास है नहीं। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर यानी कि 14 अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है साधना नाइट्रोकेम लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें एक परसेंट की गिरावट करता देखने को मिला और 58 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो साधना नाइट्रोकेम ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों, आपका हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस stock split को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है इलेवेंथ ऑफ अक्टूबर यानी कि 11 अक्टूबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है यूनाइटेड वैन डर होर्स्ट लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें साढ़े छः परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफ़ी बड़ा मोमेंटम है और वन हंड्रेड एंड नाइन रुपीज़ के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो यूनाइटेड वैन डेर होर्स्ट ने जो है यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 0.50 रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे 50 पैसे यानी कि 50 पैसे का Dividend दिया जाएगा। Dividend वैल्यू ठीक है, ना ही ज़्यादा अच्छा है ना ही बेकार है, एवरेज आप इसे कह सकते हैं। बाकी इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ सितंबर यानी कि 27 सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है निर्मन एग्री जेनेटिक्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में तीन परसेंट से ज़्यादा करेक्ट होता नजर आया और थ्री हंड्रेड एंड थर्टी फाइव rupees के ऊपर में क्लोज हुआ। हाँ, इससे पहले एक बड़ी अपडेट और कवर कर लेता हूं। अगर आप लोग चाहें तो मेरा हंड्रेड परसेंट फ्री वाला टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे मैं आपको रेगुलर बेसिस पे कैश के अंदर में स्टॉक्स पे बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करता हूँ। शॉर्ट टर्म के लिए स्कैल्पिंग सेटअप और मिड टर्म के लिए स्विंग ट्रेडिंग सेटअप्स प्रोवाइड करता हूँ। इन शॉर्ट आपके लिए चैनल काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप लोग चाहें ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा और बेनिफिशियल आपके लिए रहेगा, इसकी गारंटी मैं लेने को तैयार हूं। अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की तो निर्मन एग्री जेनेटिक्स ने जो है Dividend अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का।
आप लोगों को आपके हर एक शेयर पे दो रुपए का Dividend दिया जाएगा। ठीक है, Dividend वैल्यू फेयर इनफ है। इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर यानी कि 25 सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनडीआर ऑटो कंपोनेंट्स लिमिटेड। ये कंपनी का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें 10 परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला, जो कि नो डाउट एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी धमाकेदार मोमेंटम है और 1865 रुपीस के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ। अगर इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो एनडीआर ऑटो कंपोनेंट्स ने जो है यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। आपका जो एक शेयर है वो दो शेयर्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हों वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे। और इस Bonus को देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ सितंबर यानी कि 25 सितंबर की रखी गई है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है पीएनबी यानी कि पंजाब नेशनल बैंक। PNB Bank का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में लगभग हमें तीन परसेंट की तेजी दिखाता देखने को मिला और वन हंड्रेड एंड इलेवन रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब PNB Bank की तरफ से एक बड़ी और एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आनंद राठी करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am pretty sure आपने भी आनंद राठी का नाम डेफिनेटली सुना होगा। आनंद राठी ने जो है पंजाब नेशनल बैंक के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे दो टारगेट्स दिए गए हैं। पहला टारगेट है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू रुपीस का और जो सेकेंड टारगेट है वो है वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव रुपीस का। लगभग एक सौ ग्यारह रुपए से लेके एक सौ बाईस रुपए और उसके बाद में एक सौ पच्चीस रुपए तक की एक जो रैली है आनंद राठी एक्सपेक्ट करके चल रहा है PNB Bank के शेयर के ऊपर में। सेम टाइम पे आनंद राठी ने स्टॉप लॉस भी रिकमेंड करा है जो कि 99.50 रुपीस का होगा, तो साढ़े निन्यानवे रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है आनंद राठी ने PNB Bank के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड करा है। अगर हम पंजाब नेशनल बैंक की as a company as a bank बात करें, देखिए first of all fundamentally financially bank काफ़ी स्ट्रांग है, इंडिया के टॉप मोस्ट गिने चुने बैंक्स में से एक है। और at the end of the day अगर आप देखते हैं एक्चुअल में कंपनी का जो शेयर है एक अच्छे वैल्यूएशन पे आपको मिल जाता है। पास्ट में PNB Bank के शेयर ने कितनी मैसिव रैली हमें दिखाई थी ये सभी को पता है, और अपने इन्वेस्टर्स को कितने मैसिव रिटर्न्स ऑलरेडी कंपनी का शेयर डिलीवर कर चुका है ये भी हम सभी को पता है। और अभी आने वाले टाइम में जैसे जैसे मार्केट और बढ़ता रहेगा, बैंकिंग सेक्टर दोबारा से बढ़ेगा, वापस से और इंक्रीज होगा, तो डेफिनेटली PNB Bank भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिटर्न्स बना करके देने का पोटेंशियल रखता है। और एक्चुअल में जो 122 और 125 रुपए के टारगेट की बात करी जा रही है, ये तो इवन आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर में आपको हिट होते देखने को मिल सकते हैं। तो ज़रूर से इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, PNB Bank के शेयर पे आपकी नज़र बना के रखिएगा और आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ज़रूर से ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट अपडेट की। तो कंपनी का नाम है Yes Bank limited. Yes Bank का जो शेयर है आज के ट्रेडिंग सेशन में पॉइंट वन सेवन परसेंट के एक छोटे से एकदम माइनर करेक्शन के साथ में 22.96 रुपीस के ऊपर में क्लोज हुआ। अब Yes Bank की तरफ से काफी इंपॉर्टेंट और एक नेगेटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आईएनडी मनी करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है। I am pretty sure आप लोगों ने भी आईएनडी मनी का नाम सुना होगा। आईएनडी मनी ने जो है Yes Bank के शेयर के ऊपर में सेलिंग रिकमेंडेशन दिया है और जो टारगेट प्राइस दिया है 16.78 रुपीस का दिया है। लगभग 22.96 रुपीस से लेके 16.78 रुपीस तक की एक जो बड़ी गिरावट है वो यहाँ पे आईएनडी मनी एक्सपेक्ट करके चल रहा है Yes Bank के शेयर के ऊपर में। करंट मार्केट प्राइस से अगर आप देखें 28% से ज्यादा की गिरावट यहाँ पे आईएनडी मनी एक्सपेक्ट कर रहा है। कहीं ना कहीं काफी मेजर करेक्शन है जो कि एक्सपेक्ट करा जा रहा है। और रीजंस की अगर मैं बात करूं, देखिए Yes Bank का जो शेयर है काफी लोग इसे सुजलॉन एनर्जी के साथ में कंपेयर करते हैं कि जैसे सुजलॉन एनर्जी की टर्न अराउंड स्टोरी बनी वैसे Yes Bank भी आपको करता देखने को मिलेगा। लेकिन Yes Bank अभी तक उस फेज तक नहीं पहुंचा है because Suzlon energy के अंदर मेन प्रॉब्लम क्या था, कंपनी का मैनेजमेंट के अंदर में प्रॉब्लम था और सबसे ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम कंपनी का डेट का था, लोन काफी था। वहीं अगर आप इसे Yes Bank के साथ में कंपेयर करते हैं, Yes Bank में ये प्रॉब्लम है ही नहीं। Yes Bank में जो मेजर प्रॉब्लम है वो इस चीज़ का है कि कंपनी जो है अपने प्रॉफिट्स को, अपने रेवेन्यू को उस हिसाब से बूस्ट नहीं कर पा रही है जितना एक्चुअल में एक बैंक को करना चाहिए। और इसी चलते आप देखेंगे Yes Bank के अंदर जो बड़े-बड़े बैंक्स हैं इंडिया की, जिन्होंने अपना स्टेक होल्ड करके रखा है इंक्लूडिंग एसबीआई, वो सब यहाँ पे एग्जिट करने की तैयारी कर रहे हैं। और यहीं पे अगर आप देखेंगे तो जापान का one of the largest bank यहाँ पे कहीं ना कहीं ट्राई कर रहा है Yes Bank के अंदर एक मेजॉरिटी स्टेक यानी कि 51% का स्टेक एक्वायर कर ले। इसके साथ आरबीआई के साथ इनकी नेगोशिएशंस भी चल रही हैं, लेकिन अभी तक आरबीआई की तरफ से एज सच इतना बड़ा कोई नेगोशिएशन हुआ नहीं है कि 51% का जो मेजॉरिटी स्टेक है वो किसी जापान के बड़े बैंक को भी मिल पाए। बट अगर ये डील हो जाती है, जापान के किसी बड़े बैंक को एक कंट्रोलिंग स्टेक Yes Bank पे मिल जाता है, तो डेफिनेटली Yes Bank की आप कह सकते हैं, तब आप कह सकते हैं एक टर्न अराउंड स्टोरी बन सकती है। Because अगर कोई भी इतना बड़ा प्राइवेट जायंट कंट्रोलिंग स्टेक लेगा तो उनका मेन फोकस यही होगा ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी कंपनी को मेजर प्रॉफिट्स तक लेके जाया जाए, कंपनी के रेवेन्यू सेल्स को एकदम इंक्रीज करा जाए। तो कहीं ना कहीं देखा जाए जब तक कोई बड़ा प्लेयर Yes Bank के अंदर नहीं घुसता तब तक के लिए एक टर्न अराउंड आना काफ़ी हद तक मुश्किल है। फिलहाल के लिए आपको क्या करना चाहिए, देखिए अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए Yes Bank के शेयर्स को होल्ड कराए, परचेस कराए, तो उन्हें होल्ड करे रखिए, वरना अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए कोई ट्रेड प्लान किया है अभी फिलहाल के लिए अवॉइड करिए, और कोई भी अगर आप फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं उसे भी अवॉइड करिए। एक करेक्शन, एक गिरावट जब आए उसके बाद में अपनी फ्रेश एंट्री बनाइएगा। अभी Yes Bank current market price पे सिर्फ उन्हीं इन्वेस्टर्स के लिए सूटेबल है जो कि लॉन्ग टर्म यानी कि आने वाले डेढ़ दो साल के लिए Yes Bank को होल्ड करने को रेडी हैं, सिर्फ वही करंट मार्केट प्राइस से अपनी एंट्री बनाएंगे। बाकी शॉर्ट टर्म से लेके मिड टर्म वाले इन्वेस्टर्स अभी Yes Bank को अवॉइड करिए।
बाकी अगर आप चाहें डेफिनेटली कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। कंपनी के शेयर पे आपकी नजर बना के रखिए। Yes Bank हो गया, PNB Bank हो गया, इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखेंगे। यही कुछ कंपनीज के शेयर्स थे जिनकी तरफ से बड़ी अपडेट्स आ रही थी, स्पेसिफिकली जिन्होंने यहाँ पे Bonus, Split और Dividend अनाउंस किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.